नमस्कार, मैं प्रिया, पटना न्यूज में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं राजधानी पटना की ग्यारह फटाफट खबरों को। पटना के 20 किसान होंगे सम्मानित। किसान पुरस्कार योजना के लिए बुधवार को जिला स्तरीय चयन समिति की बैठक हुई, जिसका आयोजन जिलाधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह की अध्यक्षता में हुई। इसमें ही बेहतर प्रदर्शन करने वाले किसानों को जल्द ही सम्मानित करने का निर्णय लिया गया है। media में चल रही खबरों के अनुसार धान प्रक्षेत्र में आत्म योजना के तहत तेईस प्रखंडों में से बीस में किसान श्री पुरस्कार तथा जिला स्तर पर किसान गौरव पुरस्कार के लिए चयन किया गया है। बीस प्रखंडों में से प्रत्येक प्रखंड में एक एक किसान का चयन किया गया, जिनमें से ही प्रत्येक किसान को दस हजार रुपए का पुरस्कार दिया जाएगा। IGIMS में पहले टेस्ट ट्यूब बेबी का जन्म। पटना में बीते दिन प्रजनन के क्रम में बड़ी कामयाबी मिली है, जिसके तहत ही राजधानी पटना के IGIMS Patna के आईवीएफ सेंटर में पहले टेस्ट ट्यूब बेबी का जन्म हुआ। सत्तौर बेला सहरसा निवासी दंपति अनिता कुमारी और मिथिलेश कुमार की शादी के 14 साल बाद तक संतान सुख नहीं मिल पाया था। गौरतलब है कि दंपति ने अपना इलाज IGIMS में कराना शुरू किया। इसके पहले वो कई निजी और सरकारी चिकित्सकों से भी अपना इलाज करा चुके हैं, लेकिन उन्हें संतान सुख नहीं मिल पाया था। GTRI-2 के मंच पर 26-27 मार्च को जुटेंगे दिग्गज। राज्य में सकारात्मकता बढ़ाने और नित्य नए आर्थिक आयाम विकसित करने के लिए हर पल कुछ नया करने की जद्दोजहद का नाम ही GTRI-2 है। इस दूसरी श्रृंखला में नई इबारत लिखने की तैयारी की जा रही है। इसके लिए संवादों और विचारों के परस्पर आदान प्रदान करने के लिए एक सशक्त मंच प्रदान किया जा रहा है, ताकि मानव विकास और सामाजिक मूल्यों के बीच एक टिकाऊ और बेहतर समन्वय भी स्थापित हो सके। इसके मद्देनजर पटना के लेमन ट्री होटल में छब्बीस और सत्ताईस मार्च दो हज़ार बाईस को एक व्यापक मंथन का आयोजन GTRI-2 के प्लेटफॉर्म पर किया जा रहा है। इस इसमें देश विदेश के कई नामचीन हस्तियों के समागम होगा और इससे निकले विचारों की रोशनी से पूरा राज्य प्रकाशमान होगा। आज होगी बीसीए की सामान्य वार्षिक आम सभा। बिहारcricketassociation की विशेष आम सभा का आयोजन आज होने वाला है। योजना के अनुसार शुक्रवार को पाटलिपुत्र कॉलोनी स्थित होटल गोल्डन सनराइज में होगी। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि दोपहर में होने वाली इस आम सभा से बिहार में क्रिकेट को लेकर काफी चर्चा है। अध्यक्ष की तरफ से वेबसाइट पर जारी सूचना के अनुसार आम सभा में सूबे के सभी जिला क्रिकेट संघों के पदाधिकारी भाग लेंगे। विशेष आम सभा में पूर्व में आहूत बैक के प्रस्ताव की संपुष्टि होगी। साथ ही पटना उच्च न्यायालय के 2 मार्च 2022 के आदेश में वर्णित बिंदुओं पर भी विमर्श और निर्णय किया जाएगा। इसके आलोक में एक पदाधिकारी को बीसीए से हटाने पर फिर से मोहर लगाने की बात है। Dilli Haat की तर्ज पर ही बनेगा Bihar Haat. अगली बार Dilli Haat की तर्ज पर ही Bihar Haat बनाने पर विचार विमर्श शुरू हो गया है। उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन ने गुरुवार को इसके संकेत दिए हैं, जिसके तहत ही गांधी मैदान में चल रहे बिहार दिवस के अवसर पर आयोजित उद्योग मंडप पवेलियन का भ्रमण करने के दौरान ही उन्होंने कहा कि Dilli Haat में भी बिहार दिवस का आयोजन किया गया है। फिलहाल इसे Dilli Haat में मनाया जा रहा है, पर कोशिश रहेगी कि अगली बार Dilli Haat की तर्ज पर ही Bihar Haat में इसे मनाया जाए।
सारे कार्यक्रम वहां आयोजित किया जाए। वहीं इसी दौरान उन्होंने पद्मश्री दुलारी देवी से मुलाकात की। इसके बाद उन्होंने बारी बारी से सभी जीवंत प्रस्तुति के स्टॉल पर जाकर भ्रमण किया। राजधानी पटना में खुली शराबबंदी की पोल। बिहार में शराबबंदी कानून लागू है। वहीं शराबबंदी को सफल बनाने के लिए बिहार सरकार ने मद्य निषेध उत्पाद विभाग को बड़ी ज़िम्मेदारी दी है। लेकिन बीते दिन शराबबंदी वाले बिहार में मद्य निषेध विभाग के कार्यालय के बाहर ही हर ब्रांड की शराब की बोतलें बिखरी मिली, जिससे मद्य निषेध उत्पाद विभाग पर सवाल उठ खड़ा हुआ है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि पटना के उत्तरी छोर पर कलेक्ट्रेट घाट के समीप मद्य निषेध उत्पाद विभाग के आयुक्त किशोर कुमार शाह का कार्यालय है। यहाँ पर विभाग द्वारा जब्त कई चार पहिया वाहनों के नीचे और चारों तरफ़ शराब की खाली बोतलें बिखरी मिली हैं। पीपीयू में पीजी के छात्रों का रजिस्ट्रेशन होगा इस दिन तक। पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय में पढ़ने की इच्छा रखने वाले छात्रों के लिए अहम सूचना। पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय में स्नातकोत्तर रेगुलर और स्नातकोत्तर वोकेशनल के अलावा बिलिस और एमबीए का पंजीयन बिना विलंब शुल्क के साथ 25 से 31 मार्च तक होगा। विलंब शुल्क के साथ पंजीयन 2 अप्रैल तक होगा। बिना विलंब के साथ चार सौ इकसठ शुल्क देना होगा। विलंब शुल्क के साथ सौ रुपया अधिक देना होगा। इसके साथ ही दूसरी तरफ़ बीएन कॉलेज में शुक्रवार को बीएससी और बीए स्नातक पार्ट थ्री के छात्र छात्राओं का केंद्रीयकृत सेंटअप परीक्षा होगी। परीक्षा साढ़े ग्यारह बजे शुरू होगी। बिहार में गठबंधन को लेकर अमित शाह की मेरे साथ हुई थी डील। अलग थलग पड़े मुकेश सहनी अब अपनी पार्टी को बचाने में लगे हैं। हालाँकि उनकी यह कोशिश कितनी सफल होगी, कितनी नहीं, ये तो जल्द ही पता चलेगा, लेकिन सहनी ने बीते दिन बड़ा बयान जारी किया है, जिसके तहत सन ऑफ़ मल्लाह ने कहा है कि विधानसभा चुनाव के दौरान मेरे और गृहमंत्री अमित शाह के बीच गठबंधन को लेकर डील हुई थी। हम लोगों के बीच क्या बातें हुई, इसकी जानकारी बिहार के किसी भाजपा नेता को नहीं थी। थोड़ी जानकारी नित्यानंद रॉय और मंगल पांडे को थी, इसलिए यहाँ के नेता जो भी बोल रहे हैं वो गलत बयान कर रहे हैं। हमारी जो बात हुई है वो सार्वजनिक नहीं की जा सकती। बिहार में कोरोना के मामलों में जारी है गिरावट। बिहार में कोरोना के मामलों में गिरावट जारी है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ़ से मिली जानकारी के अनुसार बिहार में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर चार मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या इकतीस पर पहुँच गई है। इसके साथ ही अगर हम राजधानी पटना में आए कोरोना संक्रमितों की बात करें तो एक भी मरीज की पुष्टि यहाँ नहीं हुई है। या तो पटना में लगातार कोरोना के मामलों में गिरावट देखी जा रही है। राजधानी पटना के पटना संग्रहालय में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। दार्शनिक स्थल के तौर पर यह भी बेहद प्रसिद्ध स्थल है। 1917 में स्थापित ये बिहार का पहला संग्रहालय है। यहाँ आपको 20 करोड़ वर्ष पुराने वृक्ष का अवशेष देखने को मिलेगा। यहाँ देखने योग्य काफी चीजें मौजूद है। बौद्ध, हिंदू, मौर्य, गुप्त काल से जुड़े विभिन्न चीजें सुरक्षित रखी गई हैं। लोग ऐसे जादूगर के नाम से भी जानते हैं। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और Petrol डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव आज 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम सैंतालीस हजार आठ सौ बीस रुपए था। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम बावन हजार एक सौ सत्तर रुपए है। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो अड़सठ हजार नौ सौ रुपए है। इसके साथ ही राजधानी पटना में Petrol की कीमत एक सौ सात दशमलव पाँच पाँच रुपए प्रति लीटर और डीजल के दाम बानवे दशमलव छह दो रुपए प्रति लीटर है। वहीं अगर आज हम तापमान की बात करें तो अधिकतम सैंतीस डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम बीस डिग्री सेल्सियस है। तो चलिए बढ़ते आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार राजधानी पटना में प्रदूषण बढ़ने का अहम कारण क्या हो सकता है? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। पटना की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।